बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बन रहा है Cake Trifle। तो जी हाँ जनाब, बहुत ही मज़ेदार सा मीठे की रेसिपी आप लोगों से शेयर करूँगी। रेसिपी आप लोगों ने पूरी वॉच करनी, कोई भी स्टेप इसका मिस नहीं करना। ये बहुत ही जल्दी से बन जाता है और बहुत ही मज़े का बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके लिए कस्टर्ड तैयार करेंगे। आधा लीटर मैंने दूध ले लिया, देचकी में डाल के चूल्हे के ऊपर चढ़ा दिया है। इसमें साथ ही शामिल कर देंगे तीन टेबल स्पून चीनी, ये चली गई। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी एक छोटी इलायची थी, इसको हल्का सा खोल के डाल देंगे ताकि अच्छी सी खुशबू आ जाए इसमें। तो ये देखें, अब मीडियम फ्लेम पे दूध को बॉयल आने तक का वेट करेंगे। तो ये देखिए माशाल्लाह दूध में बॉयल आना शुरू हो गया है। एक मिनट के लिए मज़ीद पकाएंगे इसे। तो देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह से कितना अच्छा सा दूध थोड़ा सा पक के गाढ़ा हो गया हमारा। अब मैं कस्टर्ड का पेस्ट तैयार करूँगी। दो टेबल स्पून मैंने कस्टर्ड पाउडर ले लिया, आधा कप दूध ले लिया ठंडा, इसमें अच्छी तरह घोल लेंगे इसको। देखिए चला गया, अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। चलें अब चूल्हे की आंच मैंने मीडियम कर दी है और साथ साथ चम्मच चलाते चलाते इसको डालते जाएंगे ताकि इसमें कोई गुठलियाँ ना बने। तो ये देखिए माशाल्लाह के सारा मैंने डाल दिया है और एक मिनट के लिए मज़ीद पकाएंगे इसे अच्छी तरह। तो ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह से कस्टर्ड हमारा तैयार हो गया है। एक मिनट के लिए मैंने मज़ीद पकाया ताकि सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएँ। तो थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। अब इसे जब चूल्हे से उतार के रख देंगे तो ये मज़ीद गाढ़ा हो जाएगा। बस इसका काम ख़त्म, इसको एक साइड पर रख देते हैं। अब ले लेते हैं बादाम और पिस्ते, हस्बे ज़रूरत, इसको बारीक बारीक कट कर लेंगे। आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक subscribe नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो इस तरह सारे पिस्ते बादाम कट कर लेंगे। ये देखिए माशाल्लाह से माशाल्लाह सारे कट हो गए, एक साइड पे रख देते हैं इनको। अब मैं जेलियों को तैयार कर लूँगी। दो छोटे बॉयल ले लिए मैंने, इसमें एक एक पैकेट जेली का पाउडर डाल देंगे। रेड और ग्रीन ले रही हूँ, आप अपनी पसंद से कलर ले सकते हैं। अब इनमें एक एक कप पानी डालेंगे, गर्म पानी खोलता हुआ डालेंगे। तो ये देखिए पानी चला गया। अब चम्मच की मदद से अच्छी तरह इनको हल करेंगे ताकि सारा जो चीनी का दाना है इसमें ख़त्म हो जाए। तो ये देखिए माशाल्लाह जेलियाँ हमारी तैयार हो गई हैं। अब इनको एक साइड पे रख देंगे। तो चलिए अब मेरे पास केक है, घर का बना हुआ केक है मेरे पास। इसकी रेसिपी आप लोगों को चाहिए तो मुझे लाजमी बताइएगा। तो ये देखिए इसको कट कर लेंगे। तीन पीस निकालूंगी बड़े बड़े से मैं, बाकी के एक साइड पे रख देते हैं। अब इन पीसेस में से छोटे छोटे से क्यूब्स में कट कर लेंगे। आप अपनी पसंद से जितने क्यूब्स आपको पसंद हो उसी हिसाब से कर सकते हैं। तो इस तरह इस तरह देखिए माशाल्लाह सारे केक के मैंने क्यूब्स कट कर लिए हैं। तो चलिए कस्टर्ड हमारा बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब अच्छी तरह इसको एक दफ़ा फेंट लेंगे ताकि क्रीमी सा ये बन जाए। तो देखिए माशाल्लाह कस्टर्ड तैयार है। अब ग्लासेस तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले डालनी है ग्लास में कस्टर्ड। ये देखिए चला गया। इसके ऊपर जो फ्रूट ड्राई फ्रूट कट करके रखे हुए थे ये डाल देंगे थोड़े थोड़े से। इसके ऊपर केक की लेयर लगाएंगे एक, ये चलेगी। अब इसके ऊपर फिर से कस्टर्ड डाल देंगे। ये देखिए ये हो गया। अब इसके ऊपर मैं डाल दूंगी रेड वाली जेली, हल्की सी सेट हो चुकी है, ये डाल देंगे।
फिर से कस्टर्ड की एक लेयर लगा लेंगे। लेयर आप अपनी पसंद से लगा सकते हैं, जो चीज़ आपको कम ज़्यादा करनी हो आप अपने हिसाब से लगा लें। ग्लासेस में तैयार करें ताकि जब मेहमान वगैरह आए तो पहले से आप तैयार करके रखते हैं। ये बहुत ही मज़े के बनते हैं और देखने में बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। तो रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई किया करें। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में, फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। तो ये देखिए इस तरह अच्छे से मैं लेयर लगाती जा रही हूँ। मैं फिर से केक की लेयर लगा रही हूँ। थोड़ा सा कस्टर्ड फिर से ऊपर से डालेंगे ताकि सारा केक कोट हो जाए एक दफ़ा। ये हो गया। अब ऊपर से व्हिप क्रीम थी मेरे पास, उसको अच्छी तरह बीट करके पाइपिंग बैग में मैंने भर लिया है। तो ये लगा देंगे इसके ऊपर से। देखिए इस तरह माशाल्लाह कितना खूबसूरत लग रहा है और बहुत ही मज़े का ये बनता है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाने के बाद मैं ग्लासेस को रख दूँगी कम से कम एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में, ताकि अच्छे से ठंडे हो जाएँ। थोड़े से मैंने बादाम और पिस्ता डाल दिया ऊपर से, चेरी के साथ इसे गार्निश कर लिया। तो ये कस्टर्ड हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए देखिए माशाल्लाह कितना खूबसूरत लग रहा है, बहुत ही मज़े का बना है। तो चलिए इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। मिलेंगे इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।